देश की अर्थ व्यवस्था पर तीखी भैस हुई है विपक्ष ने डॉलर के मुकाबले गिरते रुपई को लिकर सवाल किये इस पर वित्त मंत्री ने कहा कि संसद में कुछ लोग देश की बढ़ती अर्थ व्यवस्था से जलते हैं भारत सबसे तेजी से बढ़ती अर्थ व मुकाबले रुपई 66 रुपई था तो भाजबा कहती थी कि रुपई आईस्यू में चला गया लेकिन आज बीजेपी सरकार में रुपई आईस्यू से मर्चुरी में चला गया क्या वित्त मंत्री के पास रुपई को ठीक करने करके वापस घर लाने का कोई व्लान है इसके जवाब ये वित्त मंत्री ने इस संसद में क्या कुछ का यह आपको सुनाते हैं क्यों चला पर लाने क्या दिशूर माँ अपको प्रेविक ज़ंस में क्या अपको ड coolest ज़ब का लिख क legitim꾸 पूज कर्ग भ्रेविकश married को फिर बाफाश इसंथित्व सभीने की प्यं रिकोग assembly व Gokuप खिवार बयर में में का बच्टार आए जूंसितित्र package matter कि नेतुने लाग tax को बते ही यहां और एंप अप में एंप लागत जाघंभ आता Cle0 एंव लागतााे इंव जया को स because banks are under the Banking Nationalization Act and the companies otherwise are under the Companies Act. So if you go detail by detail per the CSR under the Companies Act, may not exactly fit into this, but banks, particularly the public sector banks, because they are under the Banking Nationalization Act, follow the RBI guideline as regards corporate social responsibility. So in principle, I just want to make this, you know, lay it in front of the honourable members so that we know the difference between them.